दोस्तों, आज मैं आपको बताने जा रहा हूं कि DD Free Dish में जो Channel होता है उसमें लगभग डेढ़ सौ से अधिक ही Channel होता है। अगर आपके टीवी पर डेढ़ सौ से कम Channel है, मान लेते हैं कि आपके टीवी में DD Free Dish का जो है कि 40, 50, 60, 70, 80 तक Channel आ रहे हैं, उससे अधिक Channel नहीं आते हैं, तो ये Problem कहाँ से होता है, इसे कैसे ठीक किया जाता है, आज मैं आपको यही बताने जा रहा हूँ। तो देखिए मैं क्या करता हूँ, सबसे पहले मैं यहाँ पर देखिए ओके का बटन दबाता हूँ। तो देखिए यहाँ पर क्या होता है, देखिए यहाँ पर 10 Channel का चार्ट खुल गया है। आप ये वाला Channel देखिए, ये 10 Channel का चार्ट है, ये खुल गया है। अब मैं आपको दिखाता हूँ कि इसमें टोटल कितना Channel है। इसमें जो कुछ Channel है वो बेकार का भी Channel घुसा हुआ है, देख लीजिए। अब देखिए यहाँ पर भी आप Channel देखिए, इसमें भी कुछ Channel जो है कि बेकार का Channel है। तो इस तरह से मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए ये 30 Channel का चार्ट खुल गया। अब इसके बाद मैं इसे देखिए आगे बढ़ाता हूँ, 40 Channel का चार्ट खुल गया। अब इसे आगे बढ़ाता हूँ तो देखिए ये 50 Channel का चार्ट खुल गया। इसके बाद और आगे बढ़ाता हूँ तो देखिए ये चौवन Channel का चार्ट खुल गया। यानी कि इसमें मात्र चौवन Channel ही है, यानी कि 54 Channel ही है इसमें, इससे अधिक Channel नहीं है। तो अब इस Channel को क्या करना है वो मैं आपको बताता हूँ। दोस्तों, अगर आपके साथ भी ऐसा Problem आ रहा है कि आपके DD Free Dish में जो Channel है वो कम आ रहा है, तो आपको क्या करना है वो मैं अब आपको अच्छी तरह से समझाता हूँ। तो पहले आप देख लीजिए, यहाँ पर देखिए, ये मैं आपको दिखाता हूँ नीचे करके। देखिए यहाँ पर DD Free Dish का रिसीवर लगा हुआ है, है ना। तो ये DD Free Dish का ही सारा Channel मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो मैं बताता हूँ कि आपको करना क्या है। तो इसके लिए आपको देखिए, पहले मैं ओके का बटन दबा लेता हूँ, यानी कि यहाँ से पहले बैक हो जाता हूँ, उसके बाद आपको दिखाता हूँ कि आपको करना क्या है। अब आपको करना यह है कि रिमोट में जो मेनू का बटन है, यहाँ पर आपको मेनू का बटन को दबा देना है। तो देखिए यहाँ पर क्या होता है, इस तरह का चार्ट खुल जाता है। अब देखिए इसमें फर्स्ट में टीवी Channel लिस्ट लिखा हुआ है, दूसरे में रेडियो Channel लिस्ट लिखा हुआ है, उसके प्रोग्राम सेटअप लिखा हुआ है, उसके बाद एडिट प्रोग्राम लिखा हुआ है। तो इसी में आपको आ जाना है एडिट प्रोग्राम में। यहाँ पर आके आपको क्या करना है, ओके का बटन दबा देना है। तो यहाँ पर जब आप ओके का बटन दबाएंगे तो देखिए क्या होता है, यहाँ पर इस तरह का चार्ट खुल गया। अब आपको क्या करना है, जो सेकेंड वाला है डिलीट ऑल प्रोग्राम, इसमें चले जाना है। तो मैं यहाँ पर डिलीट ऑल प्रोग्राम में चला जाता हूँ। देखिए मैं यहाँ पर आ गया। अब यहाँ पर ओके का बटन दबा देना है। तो देखिए क्या होगा, मैं यहाँ पर ओके का बटन दबाता हूँ तो देखिए यहाँ पर कैंसिल और ओके लिखा हो, तो कैंसिल आपको नहीं करना, ओके करना है, ठीक है। तो आपको ओके वाले पर आ जाना है। तो देखिए मैं यहाँ पर ओके वाला पर आ जाता हूँ और यहाँ पर आपको ओके का बटन दबा देना है। देखिए मैं ओके का बटन देखिए दबा देता हूँ। तो देखिए यहाँ पर नो टीवी प्रोग्राम लिखा हुआ आ रहा है, यानी कि इसमें जितना भी टीवी का प्रोग्राम था, यानी कि 54 टीवी का प्रोग्राम था, वो सारा डिलीट हो गया। अब मैं यहाँ से क्या करता हूँ, मेनू बटन दबाकर बैक हो जाता हूँ। तो मैं यहाँ देखिए बैक हो गया।
ठीक है। अब आप टीवी पर देखें, यहाँ पर दिख रहा है नो टीवी प्रोग्राम, यानी कि इसमें एक भी Channel अब इसमें नहीं बचा। अब क्या करना है वो मैं आपको बताता हूँ। अब देखिए इसमें आपको मेनू का बटन दबाना है, ठीक है। मेनू का बटन जब आप यहाँ पर दबाएंगे तो देखिए क्या होगा, इस तरह का चार्ट खुल जाता है। अब आपको यहाँ पर क्या करना है, जो तीसरे नंबर पर लिखा हुआ है प्रोग्राम सेटअप, उस पर आना है। तो मैं यहाँ पर तीसरे नंबर पर जो प्रोग्राम सेटअप लिखा हुआ है इस पर आ जाता हूँ। यहाँ पर ओके का बटन दबाता हूँ तो देखिए इस तरह से खुल गया। अब यहाँ पर देखिए चौथे नंबर पर ऑटो स्कैन लिखा हुआ है, यहाँ पर आपको आ जाना है। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ ऑटो स्कैन पर आ जाता हूँ। यहाँ पर अब मैं ओके का बटन दबाता हूँ तो देखिए क्या होता है। देखिए मैंने ओके का बटन दबाया। अब आपको क्या करना है, फिर से यहाँ पर ओके का बटन दबा देना है। तो मैं फिर से यहाँ ओके का बटन दबा दिया। अब ये देखिए ये ऑटो स्कैन होने लगा है। दोस्तों मैं आपको बता देना चाहता हूं कि अगर आप इस तरह से ऑटो स्कैन करते हैं उसके बाद भी आपका सारा Channel इसमें नहीं आता है तो क्या करना है वो भी मैं आपको बाद में बताऊंगा, ठीक है। तो पहले यहाँ देख लेते हैं कि इसमें पूरा Channel आता है या नहीं। तो देखिए यहाँ पर दिखा रहा है कि अभी कितना Channel आया है। यहाँ देखिए आप देख सकते हैं कि 36 Channel हो चुका है। अब देखिए 45 Channel हो चुका है। यहाँ पर देखिए ये जो परसेंटेज लिखा रहा है ये यहाँ से यहाँ 100% हो जाएगा तो ये सारा Channel आ जाएगा। देखते हैं आता है या नहीं, वो भी देख लेते हैं। देखिए 64 हो गया, हमारे पास तो अभी 54 ही Channel था, लेकिन यहाँ पर 64 दिख रहा है। और आगे देखते हैं कितना Channel आता है इसमें। देखते हैं, सर्च हो रहा है, Channel तो बढ़ा है। देखिए अगर आपका इस तरह से ऑटो स्कैन करने पर सारा Channel नहीं आता है तो मैं वो भी बताऊंगा कि आगे आपको क्या करना है, ठीक है ना। अगर यहाँ पर आ जाता है सारा Channel तो ठीक है, नहीं आएगा अगर आपका सारा Channel, जितना Channel था उतना ही Channel आ करके फिर रुक जाएगा, तो मैं आपको बताऊंगा कि आपको आगे क्या करना है। तो देखिए यहाँ पर देखिए 100 Channel हो चुका है, यानी कि इसमें सारा Channel आ जाएगा। तो इस तरह से आप ऑटो स्कैन करेंगे, अगर आपका सारा Channel आ गया तो ठीक है, नहीं आएगा तो वो तो मैं आपको बताऊंगा ही। देखिए यहाँ पर 100 Channel हो चुका है, यहाँ पर 118 Channel आ चुका है, 138 Channel आ चुका है। और देखते हैं आगे, देखिए एक सौ अंठावन Channel आ चुका है, एक सौ पचहत्तर, एक सौ पचहत्तर Channel यहाँ दिखा रहा है, एक सौ बानवे Channel, यानी कि लगता है कि इसमें कुछ Channel डबल आ चुका है, मुझे ऐसा लग रहा है, हो सकता है कि डबल आया होगा। तो देखिए यहाँ पर ऑटो स्कैन कंप्लीट हो चुका है। अब मैं मेनू का बटन दबाता हूँ और यहाँ से बैक हो जाता हूँ। तो देखिए मैं यहाँ पर मेनू का बटन दबाकर बैक हो गया। अब मैं आपको दिखाता हूँ कि इसमें कितना Channel आ रहा है। तो मैं यहाँ पर ओके का बटन दबाता हूँ तो देखिए क्या होता है। देखिए यहाँ पर दिख रहा है कि एक सौ बानवे यानी कि 192 Channel आ चुका है। हो सकता है कि कुछ Channel डबल भी आ जाता है, कभी-कभी ऐसा होता है, किसी किसी रिसीवर में ऐसा भी होता है, तो इसमें कुछ Channel लगता है डबल आ चुका होगा, ठीक ना। तो क्योंकि इतना Channel है नहीं, Channel तो कम ही है, 160 के आसपास Channel शायद है इसमें। तो 192 Channel की इसका मतलब है कि कुछ Channel इसमें डबल आ चुका है, ठीक है। तो फिर भी हमारा सारा Channel तो आ ही चुका है जितना Channel है।
उतना तो आ ही चुका है, देख लीजिए। तो इस तरह से आप भी जो है कि अगर आपके टीवी में कम Channel आ रहा है तो ऑटो स्कैन करके सबसे पहले आप देख लीजिए। अगर आपका सारा Channel आ जाता है तो ठीक है, अगर सारा Channel नहीं आता है तो समझ लीजिएगा कि एंटीना में प्रॉब्लम है, यानी कि एंटीना के पास ही प्रॉब्लम है, कुछ भी प्रॉब्लम होगा वो एंटीना से ही प्रॉब्लम होगा। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आप अच्छी तरह समझ चुके होंगे कि DD Free Dish में अगर कम Channel आता है तो उसमें क्या प्रॉब्लम होता है।